Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी जामुन शॉट्स। वैसे आजकल जामुन का सीज़न चल रहा है तो मैंने सोचा मैं शेयर करती हूं कि जामुन शॉट्स कैसे बनाते हैं, जो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हैं और टेस्टी भी हैं। ये आप अपने घर आए हुए गेस्ट को भी सर्व कर सकते हैं और फ्रेंड्स को भी सर्व कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं जामुन शॉट्स की रेसिपी। जामुन शॉट्स बनाने के लिए मैंने लिए हैं ये डेढ़ कप जामुन। इन जामुन को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और इनको साफ़ भी कर लिया है और मैंने ये भी चेक कर लिया है कि इसमें कोई कीड़े या कोई गला हुआ जामुन तो नहीं है, उससे हमारी ड्रिंक में टेस्ट अजीब आ सकता है। तो ये जामुन बिल्कुल फ्रेश हैं और मीठे भी हैं। इसमें डालने के लिए मैंने और लिया है पुदीना, चीनी, काला नमक और नींबू का रस। बस हमें इन्हीं इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है जामुन शॉट्स बनाने के लिए। और ये जो मैंने जामुन लिए हैं ये साइज़ में थोड़े अच्छे हैं। आपको ये थोड़े साइज़ में मोटे वाले ही लेने हैं जिससे कि आप इसका पल्प आसानी से उतार सकें। गार्निशिंग के लिए मैंने लिया है दो चम्मच नींबू का रस, एक चम्मच बूरा और एक चम्मच नॉर्मल नमक जो हम घर में यूज़ करते हैं। तो आइए हम जामुन के सीड्स को निकाल देते हैं क्योंकि हमें इसका पल्प यूज़ करना है। इसे मैं ऐसे कट कर रही हूँ, बिल्कुल ऐसे ही कट करना है और हमें इसका पल्प अलग करना है और सीड्स अलग करने हैं। इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, चार से पाँच मिनट लग जाते हैं इसको अलग करने में। और आप चाहें तो इसको इस तरह से भी निकाल सकते हैं, इसमें थोड़ा आपका टाइम बच जाएगा। अगर आप जामुन को स्टोर करके रखना चाहते हैं तो आप जामुन के सीड्स निकाल के एयर टाइट कंटेनर में भर के दो से तीन महीने तक फ्रीज़र में रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होंगे।
और लीजिए, हमारे जामुन का पल्प अलग हो गया है और सीड्स अलग हो गए हैं। मेरे थोड़े से जामुन बच गए हैं, पर ये जामुन के पल्प हमारे शॉट्स के लिए सफिशिएंट हैं। अब हमें जामुन के पल्प को ग्राइंड करना है, जिसके लिए मैंने लिया है ग्राइंडर और मैं अब इसमें ऐड करूँगी जामुन का पल्प। और ये मैंने लिया है फ्रेश मिंट, यानी कि पुदीना के पत्ते। हम इसको सिर्फ हाथों से ऐसे क्रश करके डाल देंगे। और ये मैं अब इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच नींबू का रस। अब हम ऐड करेंगे दो चम्मच चीनी। मेरे जामुन थोड़े मीठे हैं तो इसलिए मैं कम ऐड कर रही हूँ, और थोड़ा सा काला नमक। तो लीजिए, हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स रेडी हैं ग्राइंड होने के लिए। अब मैं इसको लिड से कवर कर दूँगी और अपने इंग्रेडिएंट्स को ग्राइंड कर लूँगी। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पे, वो है गार्निशिंग। गार्निशिंग के लिए मैंने लिया है एक चम्मच बूरा और एक चम्मच नॉर्मल सॉल्ट, जो हम अपने किचन में यूज़ करते हैं। अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बूरा और नमक अच्छे से मिक्स हो चुका है और इसी के साथ मैंने लिया है एक टुकड़ा नींबू का और साथ ही में मैंने लिए हैं अपने छोटू छोटू से ग्लास। इनको ही शॉट्स बोला जाता है। जो बड़े ग्लास होते हैं उन्हें शॉट्स नहीं बोला जाता है। तो शॉट्स के लिए हमें छोटे से ग्लास ही लेने हैं। तो अब हमको नींबू का टुकड़ा लेना है और उसको कुछ इस तरह से पकड़ना है और ग्लास की सारी साइड्स पर लगाना है। ऐसे ही हम नींबू के स्लाइस को गोल गोल ग्लास पर घुमाकर अपने सारे ग्लास रेडी कर लेंगे और ये बहुत ही इजी है। तो लीजिए, हमारे ग्लास रेडी हैं कोट होने के लिए। तो हमको इस तरह से ग्लासेस को कोट करना है। ऐसे ही हम अपने सारे ग्लासेस रेडी कर लेंगे। तो देखिए ये कितने सुंदर लग रहे हैं। अब हम इसको थोड़ा प्रोफेशनल लुक देने के लिए जामुन को इस तरह से कट कर लेंगे और एक ऐसे छोटा सा कट लगाकर इसे ग्लास पर लगा देंगे।
अब हमारे ग्लासेस परफेक्टली रेडी हैं। ग्राइंड करते हुए इसमें मैंने three fourth cup chilled water add किया था। आप चाहें तो तीन से चार आइस क्यूब भी ऐड कर सकते हैं। और देखिए, मैंने इसकी बिल्कुल प्यूरी नहीं बनाई है, ये मैंने थोड़ा दरदरा रखा है। अब हम इनको ग्लासेस में पोर कर लेंगे। तो हमारे जामुन शॉट सर्व करने के लिए रेडी हैं। आप अपने घर आए हुए गेस्ट और फ्रेंड्स को इन्हें सर्व ज़रूर करें। और अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस या क्वेरीज हैं, वो भी आप कमेंट्स में ज़रूर बताएँ।